बर्द्यान पर्मन है वो कह रहे हैं प्रभू जी गनेश जी की साधना कर रहा हूँ है लेकिन सिद्धी प्रात की हो रही है बही सिद्धी गडेश जी बिचारे कहां कहां जाएं उसका भी एक उपाय है यह तो बिनोध में हम कह रहे थे बुद्वार के दिन 108 दूर्वा की माला बना करके ओम गम गड़पत यही नमा रात्री मद रात्री में भगवान गड़ेश पारत के गड़ेश जी आप अपने घर पर रखिएगा पारद के गड़ेश जी का अविशेक करने के बाद में दूरबा की माला आप भगवान गड़ेश को चढ़ाईएगा और यह है प्रियोग अगर आप 40 दिन तक लगा अतार करते हैं तो रिद्धी शिद्धी मिल जाएगी गड़ेश जी ना मिले तो उनकी घरवाई से मोबाइल से तो नहीं पहुंच सकती क्योंकि उन्हों अभी डिजिटल नहीं खोला होगा वहां से अभी उपर से हमें ऐसा कोई लाइप सेशन नहीं मिला है कि भगवान कि यहां से चल रहा हो कि यह सत्त लोग से लाइप चल रहा है संसकार टीवी चैनल पर या बागे सुधाम चैनल पर तो आपके पास है तो मोबाइल से भगवान से प्राथन स्वीकार नहीं होती है अगर आप मार्क दरसन पूछना चाहो तो भगवान बाहर नहीं है भगवान अंदर है और भगवान तक प्राथना पहुंचाने के लिए हमारी दृष्टी में अब आप क्या मानते ह आप क्या सुनते हो यह आपका बैस है पर मेरी बेना न हमारी दृष्टी में आशू से बढ़िया कोई माध्यम नहीं बढ़िया संदेशा पहुंचाने का काम आपके नेत्रों की सजलता नेत्रों की भाव वहवलता नेत्रों की जो बिंदू है न ये बिंदू ही उस परमात रूपी सागर तक पहुंचा सकते हैं वो क्योंकि अथा है वो भीतर भड़ा पड़ा है तो ये बूंद ये बिंदू हासू मतरब उसके लिए तड़पना उसमें डूब जाना हमने एक सुत्र बहुत पहले कथा में दिया था और कई बार हम बोल देते हैं भगवान खोजने से प्रमात्मा की प्राप्ति होती है तो आप अपनी प्राथना के लिए तड़पन को प्रगट करों पहुंच जाएगी